एक आत्मी का मर्डर हो जाता है पर पुलीस का सारा डाउट उसकी वाइफ पर था इस केस का जो डिरेक्ट्व है यह अपना खुद काफ है और इस केस के बीच में कन्फ्यूस्ट हो जाता है हलो फ्रेंड्स आज मैं आपको तो स्कारलेट लेटर यह 2004 की एक कोरियन मिस्ट्री मूवी एक्स्प्लेंट करने वाला हूँ यह मूवी बहुत सारी जगा पर अन्प्रेडिक्टेबल है तो आपको आपकी सीट के एच पर रखेगी तो अंतर इस वीडियो को जरूर देखेगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजे अगर बिना किस दरी के एकस्पलीशन डारेक्टलि स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और हम अमारे में कारेक्टर कीहून को देखते है कीहून एक पुलीस ओफिसर था और आज एक मर्डर हुआ है इसी क्राइम सीन पर वो पहुचता है Crime Scene पर एक आदमी का Murder हुआ है हर जगा पर बहुत सारा Blood पड़ा था कीहुन अपने Friend से गहता है कि यही आसपास Murder Weapon पड़ा होगा क्योंकि General इंस Murder Weapon Crime Scene से नहीं जाता इस Crime को Report करने वाली इस Dead Body की वाइफ थी इसका नाम है Young ही यंगी को question पूछने के लिए फिर police station ले जाया जाता है कि हुन direct लिए उसे पूछता है कि तुमने अपने husband को क्यों मारा वो कहती कि मैंना ऐसा कुछ भी नहीं किया मैं कुछ grocery लेने के लिए बाहर गई थी और वापस आई तो direct लिए उसका murder हो चुका था कि हुन उसे पूछता है क्या तुम उस पर cheat कर रही थी यंगी कहती कि अगर तुम्हें मुझ पर बिली उने होता तो एक shoe shop पर जाकर तुम चेक कर सकते हो वहाँ पर मैंने shoes पहने थे और pay करना ये भूल गई और भी question पूछने से पहले कि हुन ने उसे coffee के लिए पूछा वो जब बनाने के लिए गया और वापस आया तब तक यंगी सोच चुकी थी इसके बाद movie में हम हमारी और एक main character को देखते हैं इसका नाम है गाही किहुन रात में गाही से मिलने के लिए उसके बार में आया हुआ था इसके बाद दोनों intimate हो जाते हैं अगली सुबा हमें किहुन का घर दिखाया जाता है और इसके wife अलग है इसका मतलब वे गाही के साथ उसका affair चल रहा था आज उसकी और उसके wife की doctor के साथ appointment थी क्योंकि उसकी wife pregnant भी है जिस तरीके से अपनी wife से बात करता है इससे हमें पता चलता है कि उनके marriage में कोई भी problem नहीं थी Nixon में सारे police officer यंगी के husband के murder के बारे में बात कर रहे थे एक नहीं कहा कि यंगी ने बहुत सारे abortion करवाए हुए थे जो उसके husband को पता नहीं था शायद उसका कोई affair होगा हमें इसके बारे में और भी जानना चाहिए कि हुन कहता है उस पर नज़र रखने के लिए हम कुछ लोग को लगा देते है कि हुन को गन का बहुत ही शोक था इसे dismantle करकर फिसे assemble वो सिर्फ 20 सेकंड में कर लेता था उसके friend ने उसे का हम कभी भी इस गन का use नहीं करते हैं तुम ये सब चीज़े क्यों करते हो कि हुन कहता है मुझे गन बसन है सिर्फ इसी वज़े से मैंने forces join की थी नेकसिन में हम देखते है कि यंगी से एक बहुत ही suspicious आत्मी एक cafe में मिलता है यंगी ने उसे कुछ पैसे भी दे दिये पुलीस यंगी पर नजर ही रख रहे थे तो सारी बात उन्हें पता चल गी नेकसिन में किहुन अपनी वाइफ के साथ डॉक्टर के पास आया हुआ था नर्स उन्हें सब कुछ रिपोर्ट्स विकरा दिखा दिये बोलने बोलने में बोलके कि फिर इसे abortion करना सही नहीं होगा आप अपने बच्चे का अच्छे से खैल रखेगा इसका मतलब किहुन की वाइफ ने अल्रीडे एक abortion किया हुआ था किहुन को इसके बारे में कुछ भी पता नहीं है यह सुनकर उसे बहुत ही बुरा लगा पर इस बात को पूरी तरीए से इग्नोर कर देता है जिसा आदमी को यंगे ने पैसे दिये थे इससे जाकर पुलिस पकड़ लेते है उससे पुलिस ने बहुत सारे question पूछे पर वो कुछ भी नहीं बता था किहुन ने तो उसे मारा भी था फिर भी वो कुछ भी नहीं बता था रात में हम देखते है कि किहुन का जिसके साथ affair है की ही इसे अचानक से पेट में दर्द होने लगता है उसने pregnancy की test ली तो प्रिगनन्ट थी यंगी की husband के autopsy की report आ चुके थे तो किहुन यंगी से मिलने के लिए उसके पास गया यंगी का एक photo studio है वो से कहती है अगर आप लोगों का album देखे तो उससे बहुत सारी चीज़ी imagine कर सकते हो जैसे कि ये family यहाँ पर मुझे लगता है कि इनका बेटा military में होगा जब वो वापस आया तो सारी family ने vacation ली है उसके साथ उसकी girlfriend भी है जो आज बहुत ही awkward है यंगी अपने husband में कोई भी interest नहीं दिखा रही थी तो किहुन इस पर change आता है कहता है कि क्या तुम्हें कुछ भी फरक नहीं बढ़ता तुम्हारे husband की day थी heart attack की वज़े से हुई थी heart attack आया उसकी artery burst हो गए इसी वज़े से सारा blood बढ़ा था यंगी कहती है marriage में बहुत सारी problems होती है पर हम इसे overlook कर देते है क्या कभी तुमने अपनी wife को hate किया है मैं भी अपने husband को बहुत ही hate करती थी पास सालों के पर फिर भी मेरी feelings बदली नहीं रात में कीहुन घर पर है वो अपनी wife के लिए अच्छा सा cook करता है कीहुन की wife सीहुन उसे abortion के बारे में बताना चाहती थी पर कीहुन इस बात को पूरी तरीके से ignore कर देता है उसे गर पर गही का call आया उसे मिलना चाहती थी पर कीहुन ने उसे पूरी तरीके से ignore कर दिया यंगी का आफेर है या नहीं इसके वारे में पुलीस बहुत सारी इंफर्मेशन निकाल रहे थे तो यंग ये ने डारेक्ली किहून को अपने आफेर के बारे में बता दिया वो गय थी कि एक आदमे मेरे स्टूडियो में आया हुआ था उसने मेरी फोटो ली, वो मुझसे फलर्ट करता था उसने एक फोटो शुट किया जिसमें उसने सिर्फ अपने पेरों की फोटो ली इसके बाद उसके हाथ उसका चेस्ट इस तरह के से वो फोटो शुट करता था हर विग वहाँ आया करता था वो अटमेट करती है कि स्टूडियो में उसे बहुत ही अकिला महसुस होता था तो जब वो आता तो उसे बहुत अच्छा लगता उसकी कंपनी के लिए वो थैंक्फूल थी इसी तरह के से इनका अफेर हो गया था एक दिन फिर जब यंगी का हस्बन स्टूडियो में था तो उस आदमी ने जो फोटो ज यंगी की ली थी यो उसने पकड़ ली एक फोटो में I love you यंगी ये भी लिखा हुआ था इस बात पर यंगी और उसके हस्बन की बीच में फाइट हो जाती है वह ऐसे भाग गई थी जो वह वापस आए तो उसके हस्बन का मर्डर हो चुका था ये सब सुनने के बाद रात में कीहू अपनी वाइफ के कंसर्ट बजाता है तो उसके वाइफ अच्छा सा वायलिन बजाती है कंसर्ट के बाद एक पार्टी थी और इस पार्टी में गीही भी आई गीही आकर डारेक्ली सुहून से बात करती है इससे हमें पता चलता है कि दोनों कॉलेज की फ्रेंड्स हैं कीहून भी गीही को यहाँ देखकर सप्राइस था पार्टी में गीही ने किहुन को कॉल लगया उसने का कि कोई खोई हुई चीज अगर तुम फिर से पालो तो जिस तरीके से खुशी होती है क्या मुझे देखकर भी तुम्हें उसी तरीके से खुशी हुई बात करते करते हो उसके पास आए उसने कहा क्या तुम्हें याद है हम फर्स टाइम कहा इंटिमेट हुए थे बात करते गए तो उसके पास आई कहा कि मैं प्रेगनन्ट हूँ इन दोनों को पास आता देख सुहून ने देख लिया था किहून भी गीही के पीछे पीछे गया किहून उसे अबोर्शन करने के लिए कह रहा था पर गीही इस बात बार बहुत जादा गुसा हो के वह यहां से चली जाती है उसने कहा कि तुम हसी कुछे अपनी वाइफ के प्रिवियस स्थिन में यंगी ने जिस आदमी के साथ उसका अफेर हुआ है इसके बारे में बताया वो actual में country से बाहर था जब वो आपस आता है तो किहुन उसे directly police station में लेकर आता है किहुन ने उसे बोचा कि तुमने यंगे की pictures क्यों लिये थे इस आदमी का नाम है जंग जंग गहता है किसे के nude photos लेना कोई भी crime नहीं है पर यंगे ने nude pictures के बारे में कुछ भी बताया नहीं था इस बात में किहुन interested हो गया वो कहता है क्या फेर कैसे हुआ इसके बारे मुझे सब कुछ बता जंग ने का कि मैं photoshoot करने के लिए हमेशा studio में जाया करता था यंगी को में पसंद था तो हमेशा मुझे व फ्लर्ट करती थी मुझे भी अच्छा लगने लग या था एक राद उसने मुझे बुलाया उसने काओ कि मेरा husband आज घर बर नहीं है तो उसका nude photoshoot उसे करना था मैंने उसका photoshoot तो किया और हमारे बीच में कुछ भी हुआ नहीं था इसके बाद राद में गाही कीहून को अपने आवार्मेंट में कॉल कर दिया कीहून की जगा पर सुहून वहाँ पर पहुँच गई थी वो गीही को confront कर दिया कीहून गाही और सुहून ये सारे एक दुसरे के सामने आ गए थे सुहून ने कीहून से कहा कि अब मुझे divorce चाहिए Nixon में हम देखते हैं कीहून फेसे case की investigation कर रहा था यंगे ने जिस आदमी को पैसे दिये थे उस आदमी के घर में वो घुस गया यहाँ पर उस आदमी की girlfriend के साथ वो फोटो देखता है वो आदमी फरार था तो कीहून ने उसकी girlfriend से बात की girlfriend ने कहा कि यंगी के husband ने मुझे buy करने का offer दिया था वो चाहता था कि मैं उसे baby दूँ इसके बदले में मुझे बहुत सारे पैसे हो देने वाला था यह बात उसके boyfriend को अच्छे नहीं लगी boyfriend को भी यंगी के husband ने यंगी पर नज़र रखने के लिए hire किया था जब यंगी के husband को पैदा चला कि उसका offer चल रहा है तो इस boyfriend को बहुत डाटता है boyfriend वैसे भी यंगी के husband पर बहुत जादो गुसा था तो डारेटल उसने एक चीज ली उसके सर पर हो मारता है सर पर मारने की वज़े से कुछ complication हुए और इसी वज़े से यंगी के husband को heart attack आया था यह सब पता चलने के बाद कियून उसे arrest कर लेता है उसे long term सजा भी होगे इस case को solve करने की वज़े से कियून को medal दिया जाता है इतना सब कुछ होने के बाद भी कियून सुयून के साथ ही घर में रह रहा था उसके लिए gift वेगरा लाता है उसे award मिलने के बाद उसके साथ गाही थी आज गाही का बड़े है पर क्यून इसके बारे में भूल गया था यह दोनों एक लेक के बास आते है क्यून अपनी wife को एक present देना भूल गया था यह present उसने गाही को दे दिया वो कार की टrंग में बेटी थी और उसे किस करने लगती है उसने मजाग में गीहू को अंदर किस लिया और उनकी गाड़ी की टrंग बन हो जाती है यह दोनों इसमें लॉक्ट हो गया और यह बाहर भी निकल नहीं पा रहे थे गाही ने मजाग में का कि अगर हमारी यहाँ टेथ हो गए तो सबको लगेगा कि हमने दोनों मिलकर सुसैट कर ली है यह सुनकर कि उनको बहुत ही सफोकेटेड लग रहा था यहाँ से बाहर निकलने की वह बहुत कुशिश करता है पर कुछ भी कर नहीं पाता एक दिन बीथ गया पर फिर भी ओगर नहीं आया था तो सियून ने पुलिस को कॉल कर दिया था गाड़ी में क्यून और गाही की कंडिशन बहुत ही खराब हो गई थी गाही कहती कि मैं हमेशा जाती थी कि तुम मेरे साथ रहो फाइनली मेरी विश कंपलेट हुई है एक आड़ी के ट्रंग में ही सुबा एक साथ उठे क्यून यहां मरना नहीं चाहता था वो अपनी गन लेकर ट्रंग को बहुत शूट करता है पर फिर भी बाहर निकल निवाता अचानक से गाही को ब्लीडिंग होने लगी उसे यही पर मिसकैरेज होने लग गया था गाही ने अपने लाइफ में जो भी डिसेजन लिए इस डिसेजन को रिग्रेट कर रही थी हमें बता है कि गाही और सुयून ने दोनों एक साथ कॉलेज में थे तो अब हुआ गया था इसके बारे में हमें पता चलता है एक्चुल में सुयून ने गाही की स्टूरंट थी तब ही उन दोनों में अफेर हो गया था वो दोनों एक दुसरे से बहुत प्यार करती थी उस वक्त किहून ने गाही का बॉइफरेंड था सुयून को लगा कि अगर किहून ने गाही से शादी कर ली तो बहुत ही अकेली पर जाएगी तो इसी वज़े से उसने किहून के साथ अफेर कर लिया उसके साथ शादी कर ली हम देख सकते कि सुयून और गाही इन दोनों ने जो भी डिसिजन लिये ये दोनों इसे डिग्रेट कर रही थी किहुन और गी ही ये ट्रंग में थे और इसके बाद एक-दो दिन बीथ गए उसके बाद पुलिस को इनकी बारे में पता चला उन्होंने जब डिक्की खोली तो किहुन अब भी जिन्दा था ब्लीडिंग की वज़े से गाही की डेथ हो चुकी थी बाहर निकलने के बाद किहुन बहुत रोता है उसने जो भी किया इस सारी बात पर उसे पच्टा आ रहा था यंगी के हजबन के मर्डर केस की इन्वेस्टेशन करते वे शिहुन को पता चला किया एक्च्टॉल में मर्डर का टाइम यह ज़रा लेट था उस आदमे ने यंगी के हजबन को जब मारा उसके बाद एक घंटे के बाद यंगी के हजबन की डेथ हुई थी इस बारे में वो बहुत सोचता है और फिर वो यंगी के पास आया यंगी भी इस बात को एडमिट करती है कि जब वो ग्रोसरी स्टोर से वापस आये तो उसका हस्बन जिन्दा था अगर उसे हस्पिटल लेकर जाती तो जी सकता था पर यंगी ने उसे मार डाला किहुन ने जिस आदमी को जेल में डाला है वो औरेड़ी जेल में जाकर आया था तो किहुन को लगता है फिर से जेल में रहना उसके लिए जादा कुछ हाड नहीं होगा कोई यंगी के बारे में किसी को कुछ भी नहीं बताएगा किहुन नहीं भी पुलीस का जॉब अब छोड़ दिया था यंगी का जंग के साथ अफेर था जंग नहीं यंगी के लिए एक फोटो में I love वी लिखा था एक फोटो किहुन फेर से यंगी को देता है कहता है कि वो अब भी तुमसे प्यार करता है तुम अगर जाहो तो उसके पास जा सकती हो यंगी कहती है अगर मैं उसे प्यार करती हो तो फिर भी मैंने जो भी किया क्या सब कुछ सही था क्या सारे मेरे क्राइम्स माफ हो गए कि उनने खुद प्यार में बहुत सारी गलत चीज़ी की तो इसका वो आंसर नहीं थे पाता उसके गलट decision की वज़े से वो पूरी तरीके से अकेला पर चुका था वो रात में घर आकर बहुत रोता है और इसी के साथ ये movie end हो जाती है ये movie एक point present करते है कि प्यार में लोग गलट चीज़े कर सकते है पर फिर भी उन्हें उसे भूगत ना पढ़ता है फाइनली क्यून अकेला पर चुका था ये अंगी अपने husband के murder के गिल्ड में जी रही है इस गिल्ड में जीना भी एक सजा से कम नहीं था तो इसी के साथ आज का वीडियो हम खदम करते है अगर आपको explanation अचा लगा तो ब्लीज इसे like कर दीजेगा वह बहुत सारी movies लेकर आते रहता हो तो ब्लीज इस चैनल को subscribe कर दीजे और bell notification icon दोने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमोग के साथ तब तक लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखे